जिंदगी में अगर किसी ने मेहनत की है तो वो बेकार नहीं जाती, अपना रंग जरूर दिखाती है। ऐसी ही एक कामयाबी की दास्तान आज हम आपको सुनाते हैं। ये दास्तान सुनानी इसलिए भी जरूरी है कि विफलताओं से डरना नहीं चाहिए, फिर से नई दिशा में बढ़ जाना चाहिए। शायद कोई नई मंजिल आपका इंतजार कर रही हो। ये एक ऐसे चाय वाले की कहानी है जिसे सुनकर आप भी कहेंगे, माँ तुझे सलाम। ये कहानी कानपुर के शारदा नगर की है, जहां उनतीस साल के मोहम्मद महबूब मलिक गरीबी की वजह से अपनी पढ़ाई पूरी नहीं कर पाए थे। दसवीं पास मलिक ने चाय बेची और इस चाय के कारोबार से आज वो 40 ऐसे परिवारों के बच्चों की शिक्षा का बोझ उठा रहे हैं जो तंगहाली के चलते बच्चों को स्कूल नहीं भेज पा रहे थे। मलिक जानते थे कि पढ़ाई कितनी जरूरी है। वो जानते थे कि गरीबी क्या मजबूरी है। वो दर्द जानते थे, इसीलिए उन्होंने कोशिश की है कि किसी और बच्चे की पढ़ाई छूटने की वजह गरीबी न बने। दैनिक भास्कर की रिपोर्ट के मुताबिक मलिक शारदा नगर के चौराहे के फुटपाथ पर एक छोटी सी चाय की दुकान चलाते हैं, जिससे होने वाली आमदनी का 80 प्रतिशत वो इन बच्चों की पढ़ाई पर खर्च करते हैं। मलिक कहते हैं, मैं पांच भाइयों में सबसे छोटा हूं। बचपन बेहद गरीबी में बीता, फैमिली बड़ी थी और कमाने वाले सिर्फ पिता थे। हालात ऐसे थे कि बमुश्किल हाई स्कूल तक ही पढ़ सका। जब किसी बच्चे को पढ़ने की उम्र में कूड़ा बीनते या भीख मांगते हुए देखता तो मन परेशान हो जाता था। उनमें मुझे अपना बचपन दिखने लगता था। फिर मैंने साल 2017 में अपनी जमा की गई रकम से बेसहारा बच्चों के लिए कोचिंग सेंटर खोला। ये सेंटर शारदा नगर गुरुदेव टॉकीज के पास मलिक बस्ती और चकेरी के काशीराम कॉलोनी में खोला गया था, जिसमें बच्चों को फ्री पढ़ाया जाता था। इसके बाद मेरे दोस्त नीलेश कुमार ने एनजीओ बनाकर सेंटर चलाने की सलाह दी। माँ तुझे सलाम फाउंडेशन नाम से एनजीओ बनाया गया और इसी के जरिए सेंटर से आज 40 बच्चों को फ्री में पढ़ाया जा रहा है। मलिक बताते हैं कि बच्चों की किताबें, यूनिफॉर्म, स्टेशनरी, जूते, मोजे, बैग वगैरह खरीदकर उन्हें एक बार दिया जाता है। स्कूल किराए की बिल्डिंग में चल रहा है, जिसका हर महीने करीब दस हजार रुपये किराया है। तीन टीचर हैं, वे पैसा नहीं लेते। टीचर मानसी शुक्ला बीएड कर चुकी हैं और टेट की तैयारी कर रही हैं। दूसरे टीचर पंकज गोस्वामी हैं, जो मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव हैं, बच्चों को पढ़ाने के बाद अपने काम पर जाते हैं। तीसरी टीचर आकांक्षा पांडे बीएड कर रही हैं। मलिक की चाय की दुकान कोचिंग और मंडी के बीच में है, जहां आईआईटी, सीपीएमटी और इंजीनियरिंग की तैयारी करने वाले छात्र आसपास ही रहते हैं। जब प्रतियोगी परीक्षा होती है तो छात्रों को चाय फ्री में पिलाते हैं मलिक। मलिक ने अपनी दुकान पर लिखा है, माँ जब भी तुम्हारी याद आती है तब तुम नहीं होती हो तो मलिक भाई की चाय काम आती है। यह खूबसूरत दास्तां मिसाल है दूसरों को प्रेरणा देने के लिए, जो कितने बच्चों की जिंदगी में रोशनी फैला रही है। गरीबी जिसकी जिंदगी में अंधेरा बनकर आई, मगर उसको गुमनाम नहीं कर सकी। उस चाय वाले ने मेहनत की, हार नहीं मानी और बच्चों के सहारे अपने नाम को भी रोशन कर लिया। मलिक का मजाक उड़ाया गया, लेकिन उन्होंने किसी मजाक को अपने ऊपर हावी नहीं होने दिया।
ये कहानी सबको सुनाई जानी चाहिए ताकि लोग सीखें कि पढ़ाई कितनी ज़रूरी है, ताकि लोग सीखें कि किस तरह लोगों की मदद की जा सकती है, लोग सीखें कि किस तरह ज़िंदगी को कामयाब बनाया जा सकता है, और लोग सीखें कि किस तरह बर्बाद बचपन को आबाद किया जा सकता है। हमने ये कहानी आपको बताई। अब आप लाइक और शेयर कर इस कहानी को दूसरों तक पहुंचाइए ताकि हमारे बीच मलिक जैसे हज़ारों दिए रोशन हो सकें जो गरीबी और अज्ञान के अंधेरे को दूर कर सकें।